प्रेंड्स स्वागत आपका हमारी इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों यह वीडियो सिर्फ उनके लिए खास है जो अभी C++ पड़ रहे हैं और उनको समझने आ रहा है कैसे हम लॉजिक को डेवलब कर सके हैं और यह वीडियो उनके लिए भी खास है जो C++ पड़ चुके हैं बट उनको लॉजिक डेवलब करने में प्रोलम हो रही है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम आपको पूरी लॉजिक किलियर करने वाले हैं कैसे आपको प्रोग्रामिंग करना है और कैसे आप अपना लॉजिक को डेवलब कर सकते हैं हम बेसिक से प्रोग्रामिंग बताएंगे जिससे कि आपको कोई भी प्रोलम ना हो और हां अगर आपका कोई भी दोस्त अगर भी सिखना चाहता है अपना लॉजिक को डेवलप करना चाहता है तो उनको लिंक शेयर ज़रूर करें इस चैनल का तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट की हैं वीडियो को हम सुरू करते हैं कि सबसे पहले हम लॉजिकों बैसिक से बताएंगे आपको जिससे कि आप आसानी सा आप अपना लॉजिक को क्लियर कर सकते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप दो नंबर को जोड़ सकते हैं सिंपल सी है बहुत ही असान है आप कैसे C++ को यूज़ करके आप दो नंबर को जोड़ सकते हैं चलिए सबसे पहले हम question निकलेते हैं करेंगे और फिर उसका हम एडिशन को हम find out करेंगे तो दोस्तों सबसे पहले logic लगाने से पहले आपको question समझना होगा कि question क्या कहा रहा है question के recording ही आपका logic develop होगा तो सबसे पहले आपको question समझना होगा फिर उसके recording आपको logic लगाना होगा तो यहाँ पर हम question क्या लिखे हैं दो number को input कराएंगे तो input कराने लिए हम दो variable को ले सकते हैं ठीक है और फिर इसमें क्या करेंगे find the addition of the two numbers तो दो नंबर का फिर हमको एडिशन find out करना है तो एडिशन जो आप find out की जेगा तो उस एडिशन का जो value होगा उसको आप किसी variable में आपको input कराना होगा रखना होगा उसको इनी slice करना होगा जिसके दोरह आप उस value को आप display करा सकते हैं तो यह हम programming c++ में करेंगे बेसिक से आपको बताएंगे हम सबसे पहले हम header file को include करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे c++ में जो header file होता है वो iostream होता iostream.h तो चलिए सबसे पहले हम header file को include कर लेते हैं as include preprocessor डिरेक्टिव इसको बोलते हैं यह हम angular bracket open किये open angular bracket इसको बोलते हैं फिर हम यहाँ पे header file का नाम लिखेंगे तो iostream.as और यह हम angular bracket को close कर दिए तो यह header file है c++ का फिर हम और एक header file को include करेंगे जो कि आप c में पढ़ चुके हैं को यह हम सी में हमेशा यूज़ करते हैं क्यों यूज़ करते हैं क्यूंकि दूस्तों clear screen और get ch यह जो भंसान है यह हमारा को यूज़.h में include रहता है अब हम इसके बाद void main का यूज़ करेंगे अगर आपको basic से सिखना है तो आपको सहसे पहले ऐसे ही programming करना होगा फिर इसके बाद हम क्या करते हैं इस program में जो भी हम variable यूज़ करेंगे तो उसको हम पहले लिख लेंगे उसको हम variable declaration कर लेंगे तो यहाँ पर integer type का variable हम लेंगे क्योंकि हमको दो number को input कराना है तो हम integer यह data type होता है इसको हम data type बोलते हैं और फिर इसके बाद हम दो variable ले लेते हैं suppose हम ले ले ए बी यह हम दो variable ले ले लिए input कराने के लिए दो number को question में दिख रहाए आपको फिर हम क्या करेंगे एडिसन करेंगे दो number का तो एडिसन के लिए हम फिर भेरेबल लिश करेंगे तो यहाँ पर हम add नाम का एक variable यूज कर लिए जिसको जिसका value हम इन इस slice कर लिए 0 यहे हम 0 क्यों इन इनिसलाइज नहीं करते हैं तो इस एडिसन जो है यह एड़ वरियबल जो है इसमें ऑटोमेटिक गार्वेज फेल्यू इंपूर्ट हो जाता है जिससे कि आपका रिजल्ड रॉंग हो सकता है इसलिए आप जीरो इनिसलाइज कर लीजिएगा अपने प्रोग्राम में इसके ब करते हैं फिर हम दो नमबर को इनिपूट करने के लिए हम क्या करेंगे मैसेज प्रिंट करेंगे तो मैसेज यहां पर दोस्तों प्रिंट करने के लिए आप सी में पढ़े होंगे वहां पर हम प्रिंट फंक्शन यूज करते हैं बट यहां पर सी प्लस प्लस में सी आउट हो ओपेंड एंगुलर ब्रागेट डवल हम दो बार हम यूज करते हैं फिर यह पर यह डवल कोट्स हुआ फिर हम इसके अंदर हम मैसेज लिखेंगे जो भी हमको प्रिंट कराना है और यह हम बेक्स लेस और फिर डवल कोट्स के साथ हम इसको क्लोज कर दिया और फिर यहां पर हम सेमी कॉलन का यूज करेंगे टर्मिनेट कराने के लिए अब हम यह मैसेज जैसे हम प्रिंट किये तो इसको हम इसको अब इनपुट कराना होगा यह मैसेज को इसका जो बेल्लियू होगा तो हम यहां पर इनपुट कराने के लिए आप देखें होगे c में हम scan up function यूज़ करते हैं बट यहाँ पर c in नाम का एक function होता है जो कि हम c++ में यूज़ करते हैं और यहाँ पर close angular bracket double close angular bracket हम यूज़ करेंगे और फिर हमको a का value input कराना है तो यह लिखेंगे फिर से हम double angular bracket यूज़ करेंगे और फिर हम b का value input कराएंगे तो यह हम semicolon से इसको फिर हम close कर दिया यह हमारा close हो गया अब इसके बाद हम दो number को input करा लिए अब हम इसके बाद क्या करेंगे addition करना है हमको तो addition के लिए हम फरूला जानते हैं यहाँ पर state जो जो भी हम variable उस करेंगे वही हमको यहाँ पर नीचे लिखना होगा तो यहाँ पर फरूला क्या होता है यह प्लस बी कि आपको हर statement semicolon से क्लोज करना है फिर यह जो हम addition जो लिखे हैं इसको हम फिर प्रिंट कराएंगे इसका जो भी भेली होगा वह हमको दिखना चाहिए तो इसके लिए हम फिर से हम यह function यूज करेंगे cout फिर हम open double angular bracket यूज करेंगे फिर हम double quotes का यूज करेंगे फिर यहाँ पर लिखेंगे एडिशन इक्वल टू इसके बाद हमारा जो बिल्डियो का वह यहाँ यहाँ पर रिपर्जेंट करेंगा तो हम फिर से इसको double quotes से close कर देंगे और फिर से हम डबल एंगुलर ब्रैकेट ओपेंड करेंगे और फिर यहाँ पर हम एडिलिक देंगे इसका जो भी भिली होगा यहाँ पर डिस्प्ले होगा और यह हमारा से क्लोज हो गया लास्ट में गेट सी एच कि फंक्शन यूज़ करेंग और यह हमारा मेर ब्रैकेट जो है कि यह कलो जो गया बस दोस्तों इतना ही छोटा सा प्रोग्रामिंग है कि इस प्रोग्रामिंग से आप दो नमबर को जोड़ सकते हैं कि यह वह किसी भी टाइप का नंबर हो अगर वह अगर फ्लोट टाइप का नंबर है तो यहां पर सिर्फ आपको फ्लोट लिखना है सिर्फ आपको डाटा टाइप्स को चेंज करना है इसके बाद आप बागी जैसे लिखावा है बस वैसे यह आपको लिख देना है I think आपको ये समझ में आ गया होगा कैसे आप दो नमबर को एट कर सकते हैं C++ में मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह आप अपना सपोर्ट और प्यार बनाया रखिए Thank you for watching this video and never forget to subscribe Thank you